नमस्कार दोस्तों, Delhi Vlogs में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। इस बार मेरे पास एक चैलेंज था कि मेरे को देना था बजट के अंदर सेटअप और उसके लिए मुझे करनी पड़ी काफ़ी सारी सर्च। यहाँ रिसर्च नहीं, सर्च करनी पड़ी, क्योंकि मुझे देखना था कि कौन सी कंपनी हमारे बजट के अंदर अच्छा एम्पलीफायर, पावरफुल एम्पलीफायर दे देगी जो कि मिड और बेस के लिए अच्छा रहे। तो मेरे पास मिड बेस के लिए आया हुआ है वी फाइव थाउजेंड, पाँच हज़ार वाट का एम्पलीफायर। इस एम्पलीफायर के बारे में जानेंगे वीडियो के अंदर, मगर उससे पहले सब इसको सभी तरीके से खोल के तरीके से देख लेते हैं। और तरीका हमारा वही फेवरेट वाला, जैसे कि मैं आज पहली बार एम्पलीफायर लेके आया और आज इसे हम पहली बार खोल के अनबॉक्सिंग करके चेक करेंगे, हर तरफ से उठा उठा के देखेंगे कि एम्पलीफायर है कैसा, दिखने में कैसा है, हार्डवेयर की तरफ से ये किस तरीके का एम्पलीफायर है। तो आइए चलिए चलते हैं, चलकर एम्पलीफायर को चेक कर लेते हैं कि ये किस तरीके का एम्पलीफायर है वी फाइव थाउजेंड। और मैं आपको एक बात बताई जाता हूँ, ये वाला एम्पलीफायर 5000 वाट की पावर आपको देने वाला है और सबसे ज़्यादा बेस्ट ये रहने वाला है लाइनर्स और top के लिए। तो आइए चलिए चलते हैं, चलकर एम्पलीफायर को ओपन कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोग एम्पलीफायर को ओपन करते हैं। अगर बात की जाए तो ऊपर की पैकिंग आप लोग देख सकते हैं, ये आपका खाकी कलर की पैकिंग के अंदर आ जाता है। और जो सबसे पहले आपको वी का मार्क दिखने के लिए नज़र आ रहा होगा, एक्सपेक्ट यही करता हूँ कि मेरी तरफ से जो दिख रहा है वही आपको सामने वाली तरफ से नज़र आ रहा हो। वी का मार्क है, ये क्यूब का है। एक बात मैं यहाँ कहना चाहूँगा, अगर आप भाई काफ़ी टाइम से डीजे की लाइन में हैं तो शायद क्यूब का कोई ना कोई प्रोडक्ट ज़रूर यूज़ कर रहे होंगे। एक बार ज़रूर बताइए कि आपके पास क्यूब का कौन सा प्रोडक्ट है, आप उस प्रोडक्ट को कैसे यूज़ कर रहे हैं और उसका रिस्पॉन्स कैसा है। इससे फ़ायदा क्या होगा, जो दूसरे भाई हैं जो देख रहे हैं वीडियो उनको भी पता चलेगा कि क्यूब का प्रोडक्ट कैसा है और इसका रिस्पॉन्स कैसा है। इससे क्या होता है, ऐसी जानकारी एक दूसरे के साथ साझा करने से जो भी फीडबैक्स होते हैं जैसे प्लस या माइनस, वो सभी को पता चल जाता है। तो ये हमारे पास आ गया क्यूब का वी का मार्क दिया हुआ professional power amplifier V series में। इसमें काफ़ी सारे एम्पलीफायर आते हैं। अभी हमें ज़रूरत थी पाँच हज़ार वाट के एम्पलीफायर की, तो हम लोगों ने ये पाँच हज़ार वाट का एम्पलीफायर ले लिया। और ऊपर की पैकिंग हटाने के बाद हमें मालूम पड़ी कि ये पैकिंग सिर्फ इसकी सेफ्टी पर्पज से दी हुई है, एक पैकिंग इसके अंदर है। अब हम लोग इस पैकिंग को भी हटा लेते हैं।
अब ये वाली पैकिंग को हम लोग खोल देते हैं। एक सबसे ज़्यादा ध्यान देने वाली चीज़ है कि भाई जब भी कोई प्रोडक्ट लिया जाता था उसकी पैकिंग के ऊपर टाइम क्यों लगाया जाता? पैकिंग के ऊपर टाइम इसलिए लगाया जाता है कि हमारी जो चीज़ है हमारे तक सही सलामत पहुंचेगी या नहीं। अगर बात की जाए, आज एम्पलीफायर को आपसे पहले मैंने देखा है तो कुछ अलग लुक आया है, क्योंकि मोस्टली हमारे पास जितने भी एम्पलीफायर अभी अनबॉक्सिंग हम लोग करते हैं ब्लैक बॉडी के अंदर होते हैं। यहाँ पर एकदम आपको मेटलिक बॉडी सिल्वर कलर की एकदम शाइनिंग वाली मिल जाती है और ऊपर इस पर लिखा हुआ क्यूब। और पैकिंग के लिहाज से काफ़ी अच्छी इन लोगों ने मतलब नेचर की सेफ्टी भी की हुई है। ये कुछ टुकड़े लगाए हुए हैं चारों तरफ तो, और ऊपर से मैंने जो ये अभी बॉक्स के ऊपर से गत्ता फेंका है, यहाँ पे कटिंग दी हुई है, तो इससे ये डैमेज होने का खतरा बिल्कुल चला जाता है। अब हम इसको एम्पलीफायर को निकाल लेते हैं बाहर और इसको आगे से पीछे से अच्छी तरीके से चेक कर लेते हैं कि ये दिखने में है कैसा। यहाँ पर क्यूब वालों की थोड़ी सी तारीफ करनी पड़ेगी, उन्होंने जो अभी तक आपकी पावर केबल आती है उसका जो कॉन्सेप्ट है उसे थोड़ा सा चेंज किया है। आपके स्पीकॉन टाइप का ये पीछे से दिया हुआ है, इसको यहाँ लगाएंगे आप पीछे बैक साइड में तो ये इलेक्ट्रिसिटी का है, आप ध्यान दीजिए ये पावर केबल है आपकी। तो ये हल्का सा चेंज है। और हकीकत को अगर हकीकत देखी जाए तो हम लोग जितने भी अभी तक एम्पलीफायर लिए हैं उसमें सबसे पहला वाला हमारे पास यही मॉडल आया है जिसके अंदर ये वाला कनेक्शन दिया हुआ है। अब एक बार मैं आगे आके इसको फ्रंट से देख लेता हूँ कि इसके अंदर क्या-क्या देखने के लिए मिल जाता है। सबसे पहले, पहले तो ये वाटर प्रूफिंग आपको दे दी गई है। यहाँ आप ऊपर देखेंगे क्यूब की ब्रांडिंग दी हुई है और ये पेंट से दिया हुआ है, इस पर पंच नहीं है, पेंट से दिया हुआ है। यहाँ कंपनी को थोड़ा सा खर्चा और करना था, इसको इसकी सीट के अंदर ही पंच करा देते तो थोड़ा सा लुक अच्छा आ जाता। अब ये पैसे की बचत के कारण हुआ है या किस कारण हुआ है ये नहीं कहा जा सकता। अब इसकी पन्नी को मैं रिमूव कर देता हूँ, जिसे कि वाटर प्रूफिंग हम लोग कहते हैं। और इसको रिमूव करने के बाद इसको हम अच्छी तरीके से देखने में सक्षम हो जाएंगे और अच्छी तरीके से देख पाएंगे इसको। हाँ तो दोस्तों ये पहली लुक में आप लोगों का दिल छू लेने वाली लुक है, क्योंकि ये आपको बिल्कुल मेटलिक कलर की लुक दे रहा है। यहाँ पर क्यूब का लोगो बना हुआ है, V five thousand इसका मॉडल आ गया, दोनों तरफ ग्रिल दी हुई है। यहाँ पर इसको फैन दिया हुआ है इसके चैनल को ठंडा रखने के लिए। यहाँ पर आपको थ्री डी होलोग्राम दिख जाता है जो कि काफ़ी शाइनिंग मार रहा है दूर से ही। और सबसे अच्छी बात दोस्तों, इसका पावर का जो ऑन ऑफ का स्विच है ये काफ़ी हैवी है। अगर आप देखेंगे काफ़ी हैवी स्विच दिया हुआ है। ओवरऑल अगर बॉडी की बात की जाए, काफ़ी स्ट्रॉन्ग बॉडी है और यहाँ पर तो मेरे को दो दो लेयर देखने के लिए मिल रही है। स्टील की मेटल की जो दो लेयर है, वो देखने के लिए मिल जाती हैं। चैनल वन, चैनल टू, और ये चैनल जो है ना, ये एक फ्लैट आता है एकदम, आपको महसूस नहीं होता, एक आता कट कट गरारी वाला जिसे कहेंगे, ये गरारी वाले हैं। इसको जब आप करते हैं तो एक एक पॉइंट फील होता है कि किस तरीके से ये आप इसको नॉब को घुमा रहे हैं। दोस्तों, यहाँ पर आपको कुछ एलईडीज देखने के लिए मिल जाती है। इन एलईडीज का काम खास तौर से आपको इंडिकेट करना है। जिस तरीके से आप ट्रैफिक पे जाते हैं, ग्रीन लाइट, येलो लाइट होती है और रेड लाइट होती है, उसी तरीके से यहाँ पे आपको इंडिकेट करती है। सबसे पहले ग्रीन सिग्नल पे जलेगी, येलो है। जब आप यहाँ पर क्लिपिंग पे रेड पे आ जाते हैं तो आप ये समझ लीजिए कि इसको क्रॉस करते ही आपकी बैंड बजने वाली है। और ये इस एम्पलीफायर के साथ नहीं है, कोई भी एम्पलीफायर आपको दिखाता है रेड वाले बल्ब ऑन हो रहे हैं, बार बार जल रही है क्लिपिंग, तो आपको अपनी पावर को हमेशा रिड्यूस कर देना। उससे होगा क्या कि आपकी जो एम्पलीफायर की लाइफ है वो काफ़ी बढ़ जाएगी। अब यहाँ पर कुछ चीज़ें इसमें एक्स्ट्रा देखने के लिए मिल रही हैं। सबसे खास बात क्या है दोस्तों, पीछे का जब हम सेक्शन देखेंगे उसमें पैरेलल और स्टीरियो मोड होते हैं। जब हम वहाँ पर उसको सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर ये एलईडीज जला के हमें बता देती है कि हमारा कब पैरेलल मोड है, कब स्टीरियो मोड है, कब ब्रिज मोड है। ये हमारे लिए फ़ायदेमंद है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि हमारे बैक साइड नज़र नहीं आ रही, हमें पता नहीं है कि वो पैरेलल मोड पे है, ब्रिज मोड पे है, वो हमें यहाँ से सामने से साफ साफ नज़र आ जाता है। यहाँ पर आपको लिमिटर, यहाँ पर आपको लिमिटर ऑन ऑफ का बटन दिख जाता है, दोनों तरफ लिमिटर के ऑन ऑफ का बटन आपको मिल जाता है। ये हो गई इसकी फ्रंट साइड की बात। अब मैं इसको एक बार राउंड करके इसके बैक साइड को दिखाने की आपको कोशिश करता हूँ। दोस्तों, जो मैं आपको पहले बता रहा था कि यहाँ पर कुछ अलग दिया हुआ है, तो ये है अलग। कमल भाई, इसके ना उसकी फोटो ले लो, थंबनेल। दोस्तों, जो मैंने सबसे पहले आपको कहा था ना कुछ अलग, तो ये क्या है अलग मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर आपको कहीं पर भी पावर केबल नजर नहीं आ रही होगी। अब मैं इसके अंदर पावर केबल लगाऊंगा आपकी। ये इसका पावर केबल भी जो है स्पीकॉन सॉकेट के अंदर दिया हुआ है। ये आपकी पावर केबल कनेक्ट होगी और काफ़ी हैवी पावर केबल है, इसके लिए तो कंपनी को एक लाइक बनता है भाई। अब यहाँ पर आपको देखने का, यहाँ पर आपको फ्रीक्वेंसी सेट करने के लिए दो नॉब दी हुई है, इससे आप इसकी फ्रीक्वेंसी को सेट कर सकते हैं, नॉर्मल और सब वूफर। ये यहाँ से आप इसको सेट कर देंगे। अब बात आती है इसको स्टीरियो, ब्रिज और पैरेलल पर। ये बीच में अगर है तो ये आपका स्टीरियो है, इस साइड किया पैरेलल और इस साइड किया ब्रिज मोड। तो यहाँ पर ये तीनों मोड आपको मिल जाते हैं। अब यहाँ पर कुछ चीज़ें आपको देखने के लिए अलग से मिल जाती हैं। अब यहाँ पर स्पीकॉन लगाएंगे आपके चैनल वन और चैनल टू का, जो कि जाकर आपके लगेंगे कैबिनेट के अंदर, यानी कि जो इसका साउंड को एक्सिलरेट करके जब हमारा एम्पलीफायर हमें देगा तो हम चैनल एक से और चैनल दो से जो लेंगे अपनी कैबिनेट्स को दे देंगे। यहाँ पर आपको मिल जाता है बनाना सॉकेट रेड, तो ये आपका प्लस, ये माइनस, ये वाली साइड आपकी चैनल वन, ये वाली साइड आपकी चैनल टू। यहाँ पर आपको मिल जाते हैं दो बड़े बड़े फैंस और ये फ़ैन काफ़ी अट्रैक्टिव लग रहे हैं, इसकी जाली भी काफ़ी अलग सी आपको देखने के लिए मिल जाती है। और एक बात खास मैं आपको बता देता हूँ जो मुझे अभी उठने से पहले नजर आई, ये आपका पुश टू रीसेट का बटन है। अगर किसी आपकी क्लिपिंग के बाद जो आपका सेट है वो बंद हो गया तो इसको आप रीसेट कर सकते हैं यहाँ से। तो ठीक है दोस्तों दोस्तों मैं उम्मीद यही करता हूँ कि आप लोगों को जैसा मैं एक्सपीरियंस कराना चाहता था उस तरीके का एक्सपीरियंस कराने में सफल रहूँगा, क्योंकि जब कोई ख़रीदार किसी चीज़ को ख़रीदने के लिए जाता है मार्केट में तो उसका एक अलग एक्सपीरियंस होता है, घर पर लाकर खोलने का एक अलग एक्सपीरियंस होता है। ये सारा एक्सपीरियंस मैंने आपको करा दिया। अब मैं इसके साथ में एक एक्सपीरियंस आपको और करा देता हूँ, वो है प्राइस का एक्सपीरियंस। दोस्तों यहाँ मैं एक खास बात आपको बताना चाहूँगा, क्यूब की कंपनी के आउटलेट आपको इंडिया के हर कोने में मिल जाएंगे। आप जाके एम्पलीफायर परचेस करना चाहते हैं तो कीजिए, अगर आपको ज़रूरत है पाँच हज़ार वाट के एम्पलीफायर की। और एक बात खास तौर से मैं कहना चाहूँगा, जो इतनी मेहनत की है ना, उसका कुछ ना कुछ फल तो आपको भी मिलेगा और आपके भाई को भी मिलेगा। तो इसके ऊपर कुछ ना कुछ खास डिस्काउंट ज़रूर मिलता है, मगर डिस्काउंट का फ़ायदा जब है जब आपको चीज़ की ज़रूरत है और आप उसे ख़रीदना चाहते हैं। बिना बात के चीज़ फ्री भी मिल रही है तो मेरे और आपके किसी काम की नहीं है। हाँ, अगर आपको ज़रूरत है पाँच हज़ार वाट के एम्पलीफायर की, तो मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूँ कि इस एम्पलीफायर को इंडिया के अंदर सबसे अच्छे प्राइस के ऊपर अगर कोई दे सकता है तो क्यूब वाले दे सकते हैं, या फिर आपको डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन के अंदर जो नंबर दिया जाएगा उनके पास ही आपको एक खास प्राइस पे मिल जाएगा। तो दोस्तों हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, Delhi Vlogs के साथ रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।